Hello guys, Garima free classes में आपका स्वागत है। आज हम भूगोल विषय का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है भूकंप, वो लेकर आए हैं, जिससे हमारी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। इसका हम पहले डिटेल में जानकारी लेंगे, फिर इसके बाद कुछ क्वेश्चन आंसर भी हैं सबसे लास्ट में, इसलिए वीडियो में बने रहें और वीडियो को पूरा देखें। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले हम देखते हैं भूकंप। भूकंप होता क्या है, इसका अगर हम संधि विच्छेद करेंगे तो भूकंप, भूमि का कांपना। जब भूमि कांपने लग, लगती है या हिलने लगती है उसी को क्या कहते हैं? भूकंप। अगर हम दूसरी भाषा में समझेंगे तो पृथ्वी की आंतरिक उथल-पुथल को क्या कहते हैं? भूकंप कहते हैं। भूकंप जो होता है वो भूखंड में एनर्जी के रिलीज होने से उत्पन्न होता है। क्या होता है? भूखंड में एनर्जी के रिलीज होने से उत्पन्न होता है। भू भूकंप के दौरान कई तरंगें उत्पन्न होती हैं। क्या होती हैं? कई तरंगें उत्पन्न होती हैं। ये तरंगें जिस केंद्र से उत्पन्न होती हैं उसे क्या कहते हैं? फोकस पॉइंट कहते हैं। क्या कहते हैं? फोकस पॉइंट कहते हैं या भूकंप मूल कहते हैं। आगे हम देखते हैं, वीडियो में पूरा सब कुछ डिटेल में हम लेकर आए हैं। अगर आप लोग नोट्स बनाना चाहें तो नोट्स बना सकते हैं और नहीं तो वीडियो को एक दो बार देखेंगे आपको ये एकदम याद हो जाएगा, फिर आगे से प्रश्न उत्तर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आगे देखते हैं फिर फोटो के माध्यम से इसमें देखा गया है, इसमें बताएंगे कि भूकंप मूल क्या कहते, कहाँ होता है या फोकस पॉइंट, ये होता है फोकस पॉइंट। और इसी से जब सीधी 90 डिग्री रेखा में सबसे पहले हमको आभास होता है कि भूकंप आ रहा है या आने वाला है या आ गया है, इसको कहते हैं अधिकेंद्र या एपी सेंटर। और जब भूकंप आने वाला होता है तो वातावरण में क्या होता है, रेडॉन गैस की अधिकता हो जाती है, तो हम समझ जाते हैं कि भूकंप आने वाला है। किस गैस की अधिकता, परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा कि जब भूकंप आने वाला होता है तो किस गैस की अधिकता हो जाती है वायुमंडल में, तो हम बोलेंगे रेडॉन गैस की अधिकता हो जाती है। आगे देखते हैं भूकंप की परिभाषा। ये हमारी परीक्षा में पूछी ही नहीं जाती, लेकिन हमें ये जानना जरूरी है। जैसे यह भूपटल की ज्ञात या अज्ञात कंपन अथवा लहर है जो धरातल के नीचे अथवा ऊपर चट्टानों के लचीलेपन या गुरुत्वाकर्षण की स्थिति में क्षणिक अवस्था होने पर उत्पन्न होती है। इसका मतलब है ये है कि जब भूपटल पर ज्ञात या अज्ञात पता हो या ना भी पता हो कोई कंपन होने लगता है या कोई लहर आने लगती है तो हम क्या समझते हैं कि भूकंप आने आ गया है या भूमि कांपने लगी है, इसी को क्या बोलेंगे? भूकंप। आगे देखते हैं ये है चित्र में देखते हैं, ये उद्गम, इसको कहते हैं फोकस है या भूकंप मूल। और ये सबसे पहले शुरू, सबसे पहले जब यहाँ आता है तो सबसे पहले यहीं पता चलेगा अभिकेंद्र, इसको क्या कहते हैं? अभिकेंद्र इस या एपी सेंटर। इसके बाद ये तरंगें चारों तरफ फैलती हैं। ये तरंगें भी कई प्रकार की होती हैं, इसका भी हम आगे वीडियो में देखेंगे कि तरंगें कितने प्रकार की होती हैं। भूकंप मूल, अब पूछा जाए भूकंप मूल क्या होता है, या परीक्षा में पूछा जाता है कि जहाँ से भूकंप उत्पन्न होता है उसको क्या कहते हैं, तो हम क्या बोलेंगे? भूकंप मूल या फोकस कहते हैं। भूकंप मूल में भूकंप सर्वप्रथम उत्पन्न होता है। आगे देखते हैं अधिकेंद्र। अधिकेंद्र अब ये परीक्षा में ये भी पूछा जाए कि सबसे पहले जहाँ भूकंप महसूस होता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? अधिकेंद्र या एपी सेंटर। इसमें सर्वप्रथम भूकंप की लहरों का अनुभव होता है। यह है फोटो, इसमें देखेंगे, इसमें यहाँ से सबसे पहले यहाँ भूकंप उत्पन्न होता है, इसको कहते हैं फोकस या भूकंप मूल। और सबसे पहले यहाँ भूकंप महसूस होता है तो इसको क्या कहते हैं? एपी सेंटर या अधिकेंद्र। इसके बाद चारों तरफ फैल फैल जाती हैं और इस रेखा को समरेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? समभूकंपीय रेखा। आगे देखते हैं, भूकंपीय केंद्र के चारों ओर समान भूकंप की तीव्रता को खींचे जाने वाली रेखाओं को क्या कहेंगे? समभूकंपीय रेखा। आगे पूछा जाए अगर कि समभूकंपीय रेखा क्या होती है, तो भूकंपीय केंद्र के जो केंद्र होगा, यहाँ पर ये केंद्र है, इसके समान जो रेखाएं खींची जाती हैं उनको समभूकंपीय रेखा कहते हैं। आगे देखेंगे भूकंप मापी। अब हमें कैसे पता चलेगा कि भूकंप कितनी तीव्रता से आया है, कौन सी तरंग आई है, तो इसको इसको जानने के लिए क्या कहेंगे, एक मापी यंत्र है उसको कहते हैं भूकंप मापी या सीस्मोग्राफ। क्या कहते हैं? सीस्मोग्राफ। और जिससे भूकंप का ज्ञान या जिस विषय जिससे हम भूकंप के बारे में जानकारी करते प्राप्त करते हैं उसको क्या कहते हैं? भूकंप मापी। भूकंप मापी तरंगों को मापने का यंत्र है। क्या है? भूकंप मापी, भूकंप मापने का यंत्र है। इससे पता चलता है कि तरंग की तीव्रता एवं तरंग का प्रकार क्या है। इससे क्या पता चलेगा? ये जब यहाँ सब शुरुआत में आ, आप लोगों ने देखा होगा, जब हम पानी में कोई पत्थर फेंकते हैं तो सबसे पहले वहाँ जहाँ पत्थर गिरता है वहीं पर लहर आती है। इसके बाद वो चारों तरफ इस तरह से धीरे धीरे पूर्व में फैलती जाती है। इसी तरह से भूकंप का होता है। सबसे पहले यहाँ पर पता चलेगा हमें भूकंप का, फिर इसके बाद वो चारों तरफ ऐसे ऐसे फैल जाएगा। इस।
अब ये देखा जाए कि भूकंप मापी यंत्र में किस पैमाने से, तो इसका होता है रिएक्टर पैमाना। रिएक्टर स्केल का भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। क्या होता है? रिएक्टर स्केल से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। इसमें जीरो से टेन तीव्रता तक माप सकते हैं। कहाँ से? जीरो से टेन तीव्रता। अब है मार्केली स्केल पैमाना। ये पैमाना पहले यूज होता था लेकिन अब नहीं होता। इसमें भूकंप मापने का या भूकंप द्वारा होने वाली क्षति के आधार पर होता है। ये पहले यूज होता था, अब नहीं होता है। अब है अब भूकंप के कारण। अब भूकंप के भी अनेक कारण होते हैं। सबसे पहले तो ये है मानव द्वारा भी अब भूकंप आने लगते हैं। क्या है? मानव द्वारा, मानव जनित भूकंप, जैसे बाँध फट जाता है, भूस्खलन हो जाए या कोई बड़ी सी छत गिर जाए, उसके द्वारा भी क्या पृथ्वी हिलने लगती है। भूकंप के कारण देखते हैं। प्राकृतिक कारण भी, प्लेटों का संचलन। जब ये पृथ्वी हमारी प्लेटों से ही पूरा प्लेटों पर जब ये प्लेटें खिसकने लगती हैं इधर उधर, तो क्या होता है? भूकंप आने लगता है। ज्वालामुखी विस्फोट, जब ज्वालामुखी होगा तो भूकंप आने की संभावना होगी। आंतरिक गैसों का फैलाव, जब पृथ्वी के अंदर किसी गैस की अधिकता हो जाएगी तो भी भूकंप आने की संभावना होगी। भूपटल में सिकुड़न, जब भूमि के ऊपर ये सिकुड़ने लगेगी भूमि तो भी भूकंप आने की संभावना होगी। पृथ्वी की आंतरिक परतों में, भू यहाँ परतों में होगा, पृथ्वी की आंतरिक परतों में ऊर्जा या तरंग की उत्पत्ति, यहाँ क्या होगा? परतों में। पृथ्वी की आंतरिक परतें जो आंतरिक परतें हैं, जी क्रस्ट है, मेंटल है और क्रोड है, इनमें ऊर्जा या तरंग उत्पन्न होती है तो उसमें उससे भी भूकंप आने की संभावना हो जाती है। आगे पहले, पहले भी देखा था हमने मानव जनित भूकंप, जैसे बांधों का फटना, भूस्खलन। अब भूकंपीय हम तरंगों के प्रकार जानते हैं कि देखते हैं कि कितने प्रकार की होती हैं। भूकंपीय तरंगें कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की होती हैं, पी तरंगें, एस तरंगें और एल तरंगें। पी तरंगों को प्राथमिक तरंग कहते हैं, एस तरंगों को द्वितीयक तरंग या सेकेंडरी तरंग कहते हैं, एल तरंगों को धरातलीय तरंग या सतही तरंग कहते हैं। ये दिखाई जाती है कि कौन कितनी तीव्र है, इसमें चित्र में दिखाया गया है। आगे देखते हैं प्राथमिक तरंग। प्राथमिक तरंग या पी तरंग, इन तरंगों की उत्पत्ति सबसे पहले होती है। क्या सबसे पहले कौन सी तरंगें हमें महसूस होती हैं? पी तरंगें, या उनकी उत्पत्ति सबसे पहले, और गति सबसे अधिक होती है और तीव्रता सबसे कम होती है। यहाँ देखा है हमने चित्र में, ये, ये है पी तरंगें, इनकी गति बिल्कुल स्लो है। इसके बाद है सेकेंडरी तरंगें, इनकी गति आगे देखते हैं, ये ठोस, द्रव और गैस तीनों में गमन करती हैं। कौन? पी तरंगें। पी तरंगें ठोस, द्रव, गैस तीनों में गमन कर सकती हैं। यहाँ हमने आगे बताया इनकी गति, पी तरंगों की गति तो अधिक होती है क्योंकि ये जल्दी पहुँच जाती हैं, लेकिन इनकी तीव्रता सबसे कम होती है, ये मतलब कम नुकसानदायक होती हैं। इनको अनुदैर्ध्य ध्वनि तरंगें होती हैं, जिस तरह से ध्वनि तरंगें होती हैं उसी तरह से ये प्राथमिक तरंगें भी होती हैं। क्या? प्राथमिक तरंगें, इनको ध्वनि तरंगों अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। अनुदैर्ध्य ध्वनि तरंगें भी ठोस, द्रव, गैस कहीं भी पहुंच, अब जैसे हम किसी कमरे में बैठे हैं, दीवार जो होती है पत्थर की बनी होती है, अगर हम यहाँ बोलते हैं तो हमारी आवाज़ वहाँ भी चली जाती है। उसी तरह से इनको किसी कोई रोक नहीं सकता है। मतलब ये कहने का मतलब यही कि पी तरंगों को न ठोस माध्यम रोक सकता है, न गैस माध्यम रोक सकता है, न द्रव, ये कहीं भी जा सकती हैं। उसी तरह से ध्वनि तरंगें भी जा सकती हैं। इसकी औसत गति आठ से चौदह किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। कितनी होती है? आठ से चौदह किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। आगे है द्वितीयक तरंगें। कौन सी तरंगें? द्वितीयक तरंगें, या इनको कहते हैं एस तरंगें, सेकेंडरी वेव्स। इनकी उत्पत्ति पी तरंग के बाद होती है। द्वितीयक तरंगों की उत्पत्ति किसके बाद होती है? पी तरंगों के बाद होती है। गति भी पी तरंग से कम होती है, लेकिन तीव्रता पी तरंग से ज़्यादा होती है। अगर द्वितीयक तरंगें आएंगी तो वो नुकसान ज़्यादा करेंगी पी तरंगों की अपेक्षा। ये अनुप्रस्थ तरंग की तरह काम करती हैं। जो अनुप्रस्थ तरंग कौन सी होती है? प्रकाश तरंगें। ये अनुप्रस्थ तरंग की तरह काम करती हैं। ये तरल पदार्थों से नहीं गुजर पाती हैं। क्या है? तरल पदार्थों से नहीं गुजर पाती हैं, इसीलिए ये सागरों में क्या हो जाती हैं? लुप्त हो जाती हैं। कौन सी तरंगें? अब पूछा जाए क्वेश्चन कि सागरों में कौन सी तरंगें लुप्त हो जाती हैं, तो एस तरंगें सागरों में लुप्त हो जाती हैं। आगे है तीसरी कौन सी तरंग है? सतही तरंग या धरातलीय तरंग, इन्हीं को कहेंगे एल तरंग। क्या कहेंगे? एल तरंग, लब वेव्स, इन्हीं को लब वेव्स भी कहा जाता है। अब ये भी जाने कि लब वेव्स क्यों कहा जाता है, आगे ये भी आगे देखते हैं। पी एवं यहाँ एस होगा, एस तरंग के समीप क्या है? एस तरंग के समीप मिलने से उत्पन्न होती हैं। इसे लंबी तरंग भी कहते हैं क्योंकि इनका भ्रमण समय अधिक होता है, भ्रमण समय अधिक होता है तथा यह सर्वाधिक दूरी तय करती है। कौन सी तरंगें? एल तरंगें। सतही तरंग की खोज, यहाँ खोज होगा, सतही तरंग की खोज किसने की थी? एच डी लव ने। किसने की थी? एच डी लव ने। इसलिए इस तरंगों का नाम क्या रख दिया? लव तरंग। क्या रख दिया? लव तरंग। यह सर्वाधिक विनाशकारी तरंगें होती हैं। कैसी होती हैं? बहुत ज़्यादा अगर ये आ गई तो समझो पृथ्वी का विनाश ही हो जाएगा। इसका वेग सबसे कम होता है। वेग तो सबसे कम होता है लेकिन तीव्रता सबसे अधिक होती है। वेग सबसे ज़्यादा किस तरंग का होता है? पी तरंग का, लेकिन उनकी तीव्रता कम होती है। उसके बाद दूसरे नंबर पे एस तरंग है, तीसरे नंबर पे कौन सी? एल तरंग है। आगे देखते हैं भूकंपीय क्षेत्र। पूरे विश्व में कितने भूकंपीय क्षेत्र हैं ये भी हम इसमें जानेंगे। अब विश्व, पूरे विश्व को भू कितने भूकंपीय क्षेत्रों में बांटा गया है? तीन भूकंपीय क्षेत्रों में बांटा गया। सबसे पहले कौन सा? प्रशांत महासागरीय पेटी या प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। ये देखते हैं हम इसमें मैप में देखते हैं कौन सा है। ये है, ये जो लाल कलर से है ये है प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। इसमें तिरसठ प्रतिशत क्षेत्र भूकंप से प्रभावित होता है। और दूसरा है महादा सॉरी मध्य महाद्वीपीय पेटी। ये वाला जो है येलो कलर से ये है, इसमें इक्कीस प्रतिशत भूकंपीय क्षेत्र प्रभावित होता है। और ये है तीसरा क्षेत्र, कौन सा? तीसरा क्षेत्र भी है। इसमें डिटेल में जानते हैं प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। विश्व में तिरसठ प्रतिशत भूकंप इसी पेटी में आते हैं। कौन सी? प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में ही आते हैं, इसीलिए इसे अग्नि वलय। अब पूछा जाए अग्नि वलय किसे कहते हैं? जो प्रशांत महासागरीय क्षेत्र को क्या कहते हैं? अग्नि वलय कहते हैं। ये वाला जो दिखाया गया है इसमें रेड कलर में, ये है प्रशांत महासागरीय क्षेत्र या पेटी। इसमें तिरसठ परसेंट क्षेत्र भूकंप से प्रभावित होता है, इसी को अग्नि वलय भी कहते हैं इसीलिए। आगे देखते हैं मध्य महाद्वीपीय पेटी। इसमें विश्व के इक्कीस प्रतिशत भूकंप इसी पेटी में आते हैं। कहाँ पर? मध्य महाद्वीपीय पेटी में। और भारत का जो भूकंपीय क्षेत्र कौन सी पेटी में आता है? पूछा जाए परीक्षा में प्रश्न कि भारत का भूकंपीय क्षेत्र कौन सी पेटी में आता है, तो ये आता है मध्य महाद्वीपीय पेटी में। कौन सी पेटी में? मध्य महाद्वीपीय पेटी में। अगला देखते हैं, ये देखो, ये फोटो में दिखाया गया है जो येलो कलर से है, ये है मध्य महाद्वीपीय पेटी। अगला तीसरे नंबर से कौन सा क्षेत्र है? मध्य अटलांटिक पेटी। कौन सा? मध्य अटलांटिक। ये वाला जो है ये मध्य अटलांटिक पेटी है। इसमें देखते इस पेटी में भूकंप आने का मुख्य कारण सागर तल प्रसारण है। और विश्व का ग्यारह प्रतिशत भूकंप इसी पेटी में आता है। किसमें आता है?
मध्य अटलांटिक पेटी में। सबसे ज़्यादा कहाँ जाता है, कहाँ आता है? प्रशांत महासागरीय पेटी। फिर उसके बाद आएगा ये मध्य महाद्वीपीय पेटी, फिर तीसरे नंबर पे है मध्य अटलांटिक पेटी। अब है भूकंप से संबंधित प्रश्न जो हमारी परीक्षा में पूछे जाते हैं। ये है, अब सबसे पहले प्रश्न पूछा जाएगा, भूकंपीय तरंगें कितने प्रकार की होती हैं? तो हम क्या कहेंगे, तीन प्रकार की होती हैं। एस तरंगें, सॉरी पी तरंगें, प्राथमिक तरंग, एस द्वितीयक तरंगें और तीन तीसरी कौन सी, एल तरंगें या सतही या उन्हीं को कहते हैं धरातलीय। अब पूछा जाए अगला प्रश्न पूछा जाए, विनाशकारी भूकंप की तरंगों किन तरंगों से आते हैं? विनाशकारी भूकंप किस तरंग से आते हैं? सा होगा, किस तरंग से आते हैं? तो ये किस तरंग से आए हैं? एल तरंग से विनाशकारी भूकंप आते हैं। आगे है, भूकंप की तीव्रता किस यंत्र से मापी जाती है? ये है सीस्मोग्राफ से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है और किस पैमाने से? रिएक्टर पैमाने से। आगे प्रश्न है, कौन सी तरंगें तीनों अवस्थाओं में गमन करती हैं? आगे हमने बताया था जो प्राथमिक तरंगें होती हैं या इन्हीं कौन सी तरंगें होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं या ध्वनि तरंगों की तरह होती हैं, जो तीनों अवस्थाएं ठोस, द्रव, गैस, तीनों अवस्थाओं में गमन करती हैं। और ये जो आगे देखते हैं, जब भूकंप आता है तो पृथ्वी में कौन सी गैस की अधिकता होती है? तो ये है रेडॉन गैस की। किस गैस की अधिकता होती है? रेडॉन गैस की अधिकता होती है। Thank you.